साल था 1928, अमेरिका की अर्थ विवस्था तेजी से बरहची रही थी, न्यू यॉर्क ओंटो सैलून में एक नई कार ने सब का ध्यान कीजा, डूसनबर्ग मॉडल जे, ये कोई आम लगजरी कार नहीं थी, ये एक स्टेटमेंट थी, भायों फ्रेड और ऑगस्ट डूसनबर का सपना था, मॉडल जे उस सपने का परिणाम थी, ये एक शक्तिशाली मशीन थी, एक विशाल इंजन और एक 115 मील प्रति घंटे की टॉप स्पीड के साथ, मॉडल जे सिर्फ एक कार नहीं थी, ये कला का एक नमूना थी, ये एलीट वर्क के लिए एक कार थी, फिल्मी सित कारों और उद्योग पतियों के लिए, और आज भी मॉडल जे दुनिया की सबसे अधिक मांग वाली कारों में से एक है, क्या चीज ड्यूसनबर्ग मॉडल जे को इतना खास बनाती थी, ये हुड के नीचे से शुरू हुआ, मॉडल जे में एक विशाल 6.9 लीटर, स्ट्रे इसने मॉडल जे को अविश्वस्निय प्रदर्शन दिया, लेकिन मॉडल जे केवल पाशविक बल के बारे में नहीं थी, ये परिशोधन का भी एक चमतकार थी, ये वास्तव में अपनी श्रेणी में अकेली थी दूसनबर्ग मॉडल जे, अमीरों के लिए एक कार थी, और इसकी कीमत उस बात को दर्शाती थी, 1929 में एक नंगे चैसिस की कीमत 8,500 डॉलर थी, ये आज के समय में 1,50,000 डॉलर से भी ज्यादा है, लेकिन ये तो बस शुरुआत थी, अधिकांश खरीदारों ने कस्टम को इसका मतलब था कि उनका मॉडल जे वास्तव में अनोखा था, कुछ ने तो अपनी कार के लिए 25,000 डॉलर से भी ज्यादा खर्च की थी, ये आज के समय के लगभग 5,000,000 डॉलर थी, इसे समझने के लिए उस समय की आम आदमी की कार फोर्ड मॉडल ए की कीमत लगभग 500 उस समय मॉडल जे की की कीमत ज्यादा तर घरों से ज्यादा थी, यह धन और प्रतिष्ठा का प्रतीक था, ड्यूसिनबर्ग मॉडल जे का मालिक होने का मतलब था कि आप सैफल हो गए हैं ज्यूसिनबर्ग मॉडल जे के लिए सबसे प्रसिद्ध कोच बिल्डर्स में से एक मॉड़ी बॉडी कम्पनी थी भायो रे और टॉम मॉफी द्वारा स्थापित, कम्पनी अपनी असाधारन कारीगरी और अभिनव डिजाइनों के लिए जानी जाती थी उन्होंने अब तक निर्मित कुछ सबसे सुन्दर और प्रतिष्ठित मॉडल जे को बॉडी दी उनके डिजाइनों को अकसर चिकनी रेखाऊं, सुन्दर अनुपातों और शानदार इंटीरियर की विशेशता होती थी मॉफी की सबसे प्रसिद्ध कृतियों में से एक ओपन ड्राइव लिमोजीन बॉडी थी यह शेली हॉलिवुड सितारों के बीच विशेश रूप से लोग प्रिय थी इसमें पूरी तरह से सनलगन यात्री कमपार्टमेंट और एक खुला ड्राइवर कमपार्टमेंट था इसने यात्रियों को परम आराम और विलासिता का आनंद लेते हुए देखने और देखे जाने की अनुमती थी ट्यूसनबर्ग मॉडल जे पर मर्फी बॉडी कमपनी के काम ने कार को सिर्फ एक मशीन से उपर उठाने में मदद की इसने इसे वास्तविक आटोमोटिव कृति में बदल दिया उनके डिजाइन आज भी अपनी सुन्दर्ता और शिल्प कौशल के लिए प्रशनसा पाते हैं भाग पांच एक मालिक से दूसरे मालिक तक समय के साथ मॉडल जे का सफर वर्षों से इस विशेश ड्यूसनबर्ग मॉडल जे का एक आकरशक इतिहास रहा है जो कई मालिकों के हाथों से गुजरा है प्रत्येक मालिक ने कार पर अपनी छाप छोड़ी अपने निजी स्पर्ष और संशोधन जोड़े कुछ मालिक इसके शक्तिशाली प्रदर्शन से मोहित हो गए थे हो सकता है कि वे इसे खुली सड़क पर ले गए हो इसकी सीमाओं को पार करते हुए अन्य लोग इसके शांदार आराम की और आकरशित हुए होंगे उन्होंने संभवतह इसका उपयोग सामाजिक आयोजनों में भव्य प्रवेश द्वार के लिए किया होगा इसकी भव्यता का प्रदर्शन करते हुए इन परिवर्तनों और समय बीतने के बावजू मौडल जे उलेखनीय रूप से अच्छी स्थिती में बनी हुई है इसके वर्तमान मालिक ने इसकी मौलिकता को बनाए रखने के लिए बहुत देखभालती है यह कार की स्थाई गुणवत्ता और अपील के प्रमाण के रूप में खड़ी है भाग 6 सपनों का संग्रह मौडल जे को एक घर मिलता है 2005 में यह डूसनबर्ग मौडल जे प्रतिष्ठित ओक्विन संग्रह का हिस्सा बन गए यह संग्रह हूस्टन के वकील जौन ओक्विन के प्यार का परिश्रम था वह अपने समझदार स्वाद और आउंटो मोबाइल के प्रतिजुनूल के लिए जाने जाते थे ओक्विन संग्रह अपने आकार और गुनजाईश के लिए प्रसिद्ध था इसमें 800 से अधिक वाहन थे जिनमें विन्टेज क्लासिक्स से लेकर आधुनिक सुपरकार तक शामिल थी यह संग्रह केवल कारों का संग्रह नहीं था यह एक संग्रहालय था जो आउंटो मोटिव इतिहास और डिजाइन का प्रदर्शन करता था ट्यूसनबर्ग मॉडल जे अपने एतिहासिक महत्व और दुरलप्ता के साथ इस संग्रह का एक मुकुट रत्न था यह आउंटो मोटिव डिजाइन के स्वर्निम युग के प्रमान के रूप में खड़ा था भाग साथ नीलामी ब्लॉक इतिहास के एक अंश का मूल्यांकर 2006 में जॉन ओक्विन के निधन के बाद ओक्विन संग्रह नीलामी ब्लॉक के लिए नियत था यह आयोजन कलेक्टर कार जगत की एक बड़ी घटना थी सभी की निगाहें ड्यूसिनबर्ग मॉडल जे पर टिकी थी हर कोई जानना चाहता था इतिहास का यह नमूना क्या हासिल करेगा नीलामी 2011 में हुई ड्यूसिनबर्ग मॉडल जे अपनी मर्फी बॉडी वर्ट और कहानी अतीत के साथ सबसे प्रत्याशित लॉट में से एक थी जब अंतता हथोड़ा गिरा तो कार चार दशमलव पांच मिलियन डॉलर की चौका देने वाली कीमत पर भी यह कीमत कार की दुरलबता, स्थिती और एतिहासिक महत्व को दर्शाती है यह ड्यूसेनबर्ग नाम के स्थाई आकर्शन का प्रमान था भाग आठ आशा का प्रतीक महमंदी के दौरान मॉडल जे 1928 में ड्यूसेनबर्ग मॉडल जे का शुभरम संयुक्त राज्य अमेरिका में महान आर्थिक सम्रिध्धी के समय के साथ हुआ रोरिंग ट्वेंटीज पूरे शबाव पर थे लेकिन ठीक एक साल बाद शेयर बाजार दुरघटना ग्रस्थ हो गया जिससे देश महमंदी में डूब गया आर्थिक मंदी का ओंट्रोमोटिव उद्योग पर गहरा प्रभाव पड़ा ज्यूसनबग मौडल जे जैसी लगजरी कारों की बिकरी घट गए फिर भी उस कठिन समय में भी मौडल जे आशा और आकांग्शा का प्रतीक बना रहा इसका उतपादन हालांकि सीमित था 1930 के दशक तक जारी रहा यह बेहतर समय और अमेरिकी सरलता के लचीलेपन की याद दिलाता रहा भाग 9 खुली सडक के लिए निर्मित मौडल जे की खूबियां और खामियां डूसनबग मौडल जे अपने समय से आगे की कार थी इसका शक्तिशाली इंजन और उन्नत इंजीनियरिंग ने इसे चलाने में खुशी दी खासकर खुली सडक पर यह एक ऐसी कार थी जो आसानी से मीलों की दूरी तै कर सकती थी इसकी आराम दायक सवारी और शानदार इंटीरियर ने लंबी यात्रा को आनंद दायक बना दिया हालांकि मॉडल जे में इसकी कमिया भी थी शेहर के ट्रैफिक में इसका आकार और वजन एक चुनौती हो सकती है और इसकी उच्चक कीमत और चलने की लागत का मतलब था कि यह एक ऐसी कार थी जिसे केवल बहुत अमीर ही खरीच सकते थे इन सीमाओं के बावजूद ड्यूसनबर्ग मॉडल जे आंटोमोटिव डिजाइन का प्रतीक बना हुआ है शक्ती, विलासिता और शैली का इसका सैयोजन अभी भी बेजोड है भाग 10 विलासिता की विरासत ड्यूसनबर्ग मॉडल जे की स्थाई अपील ड्यूसनबर्ग मॉडल जे सिर्फ एक क्लासिक कार से कहीं बरकर है यह एक बीते युग का प्रतीक है एक ऐसा समय जब कारों को दस्तकारी से बनाई गई उत्कृष्ट कृतियाओं माना जाता था शक्ती, विलासिता और लालित्यका इसका सैयोजन अभी भी बेजोड है आज भी मॉडल जे दुनिया भर के संग्रह करताओं और उत्साही लोगों द्वारा अत्यधिक मांग की जाती है इसकी स्थाई अपील, इसके कालाती डिजाइन, इसकी प्रभावशाली इंजीनिरिंग और इसके एतिहासिक महत्व में निहित है डूसनबर्ग मॉडल जे एक अनुसमारक है कि सच्ची ऑंटोमोटिव कला कभी भी पुरानी नहीं होती है इसकी विरासत पीडियों बाद भी ऑंटोमोटिव उत्साही लोगों को प्रेरित और मोहित करती रहती है इसकी कहानी अमेरिकी सरलता, नवाचार और ऑंटोमोटिव उत्कृष्टता की खोज का प्रमाण है